एक विशेष सूचना, इस वीडियो को फुल स्क्रीन करके देखिए, तब मज़ा आएगा।
राजाओं ने संन्यास लेकर वानप्रस्थ अपना लिया, लेकिन राजनीति के इतिहास में अगर आप देखें तो एक ऐसा व्यक्ति जिसने संन्यास लेने के बाद अपने सियासी सफर की इस तरह से शुरुआत की, हमारे साथ हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। तालियों के साथ उनका स्वागत कीजिए। योगी जी, पहले के वक्त में साधु संत योगी राजा को आशीर्वाद देते थे सत्या का राज सिंहासन पर बैठने का, लेकिन आपने ये रवायत पलट दी। तो आप योगी जी हैं या राजयोगी? ये कहा जाता है कि जितना जमीन पर काम हो नहीं हो, आप लोगों के दिमाग पर सही काम कर लेते हैं। मुस्कुरा मुस्कुराकर योगी जी आज मंच से लोगों को कन्विंस कर देंगे कि मैं ही सर्वश्रेष्ठ
ईमानदार पत्रकारों की सूची बनाई है, लिस्ट, नाम आपका भी है उसमें
है।
है? अंजना चौंक गई ये सुन के कि उनका नाम ईमानदार पत्रकारों के लिस्ट में है। तो वो सोचने लगी कि अगर हम जैसे बेईमान जर्नलिस्ट ईमानदार पत्रकारों के लिस्ट में है तो बेईमान जर्नलिस्ट के लिस्ट में किसका, किस किस का नाम है। आगे बढ़ते हैं।
सच बता रहा हूं। उम्मीद है और मैं समझ सकता हूं क्योंकि आप देश के सबसे ईमानदार पत्रकारों में आते हैं।
ये जो बार-बार आप कीचड़ उछालने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं, एक खास शब्द का प्रयोग करके आप ईमानदार ईमानदार बार-बार बोल रहे हैं, ये कटाक्ष करने की क्या जरूरत है आपको?
नहीं, कीचड़ नहीं उछाल रहा हूं, मैं कटाक्ष नहीं कर रहा हूं।
इस मंच से बार-बार एक शब्द के जरिए आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं?
नहीं नहीं, अब
आप एक सम्मानित नेता हैं, मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि आपको ये स्टैंड लेने की क्यों जरूरत आन पड़ी है।
अगर तारीफ भी बुराई लगने लगे तो फिर मैं क्या करूं बताओ?
इतना नहीं, नहीं, आप उसको कटाक्ष की तरह कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि यहाँ पर दस ताली बजवाकर ये सही साबित कर देंगे, तो मैं आपको बड़े सम्मानजनक तरीके से एक दरख्वास्त करना चाहती हूँ। मैं आपसे सवाल पूछ रही हूँ, मेरे सवालों का जवाब दीजिए। बार-बार एक शब्द की आड़ में किसी पर प्रहार करने की कोशिश मत कीजिए।
नहीं करूंगा, लेकिन अगर, अगर
Akhilesh Yadav जी, आप भी जानते हैं आप क्या कर रहे हैं। नहीं, ये और लोग होंगे जो इसको बर्दाश्त कर लेंगे, ये और लोग होंगे जो सवाल नहीं दूसरों से पूछते होंगे तो इसको स्वीकार लेंगे, लेकिन मैं इसको स्वीकारने को तैयार नहीं हूं। मैंने बड़े संयम के साथ आपकी बात को बार-बार सुना, लेकिन अब मुझे लगता है मुझे इंटरवीन करना होगा। आप समाजवादी पार्टी के बड़े नेता हो सकते हैं, लेकिन आपको कोई अधिकार नहीं देता कि आप मेरे ऊपर इस तरह से टिप्पणी करें, कटाक्ष करें। सर, बड़े सम्मान के साथ मैं आपको बोल रही हूं।
और मेरा भी अधिकार ये है।
और ये करिए, मेरा ये धर्म है कि मैं आपसे सवाल पूछूं, मेरा ये धर्म है मैं बीजेपी से पूछूं, और आप पूछ लीजिए इस मंच से, हम लोग सुबह से सवाल पूछ रहे हैं, पता नहीं क्यों आज आपने मतलब नहीं, मेरी बात खत्म नहीं हुई है, मेरी बात खत्म नहीं हुई है, क्योंकि आप बार-बार एक शब्द की आड़ में जो करने की कोशिश कर रहे हैं वो जनता भी देख रही है, मत कीजिए।
अच्छा, आपकी बात खत्म हो गई? मैं सब, मैं जवाब दूंगा।
आज तक जैसे प्रतिष्ठित चैनल पर जब हम लोग हर किसी की आवाज सुनाते हैं,
मैं इसीलिए मैं कह रहा हूं, जनता देख रही है इसीलिए मैं कह रहा हूं।
जनता देखे इसलिए मैं कह रहा हूं।
आज तक पर हर किसी की आवाज सुनाते हैं, आज तक पर हर किसी की आवाज सुनाते हैं।
मैं
अब वापस इंटरव्यू में आते हैं, क्योंकि ना बात मेरे ईगो की है ना आपकी है, बात उत्तर प्रदेश के चुनाव की है, 10 मार्च के नतीजों की है।
मैं देखिए,
मैं भी आपका सम्मान कर रही हूं और मैं उम्मीद करूंगी कि आप भी उसी तरीके से मेरे सवालों का जवाब दें। वो और लोग होंगे जिन पर आप ये टिप्पणी कर सकते हैं, आज तक पर नहीं, आज तक पर नहीं।
मैं आपका पूरा सम्मान करता हूं।
अब हो गया सर, ईमानदारी के पैमाने पर मैं ये बिलो द बेल्ट हिटिंग वाली बात जो है ना, ये ठीक नहीं है अखिलेश।
अच्छा, मैं पूरा सम्मान करता हूं। अब मैं सवाल पूछूंगा। अच्छा ठीक है, एक सम्मान की बात।
All right, so let's see the comments now. तो एक शख्स ने लिखा है, for the word honest to hurt her so badly, never before has anyone reacted to like this to the word imandar. It's only a hundred percent dishonest बेईमान person with zero integrity, zero belief that anyone is capable of thinking of her as honest would have taken it so very badly. Self-goal by media whore Anjana Om Kashyap. Okay, someone else has written, if she is so damn good about her job, then why is she getting upset if she has been called the most honest journalist? She should accept it with pride, 'cause as per you, she is so damn good with her job. Funny. और एक शख्स ने लिखा है, Anjana, blind and deaf anchor, you are totally unfit to do anchoring and you are you're a black mark on journalism. Please go and join the shameless party that is the Balatkari Jumla Party, BJP. Another person has written, if she has accepted that she is not Imandar, poor soul. The lady is a perfect example of yellow journalism. Another person has written, the answer is right there, whether she's good or worse at her job. Look at her, look how she gets upset. Nowadays, GodiMedia anchors have become jokers. Very sad. Anjana knows if we are honest, as in we, as in she, Sudhir Chaudhary, Arnab Goswami, if we are honest, then who will be labeled as dishonest? She got surprised. Really, she got surprised. Are we really in honest list? All right. Somebody else has written, शास्त्रों में इसे ही मन का चोर कहा गया है। ईमानदार नहीं, इनामदार बोलो। ईमानदार का मतलब समझ गई, इसलिए भौंकला गई। समझदार लड़की है, समझ गई ईमानदारी का मतलब। L O L.
Okay, this one is a nice one. असल में उन्हें दलाल शब्द सुनने की ऐसी आदत पड़ गई होगी कि ईमानदार शब्द गाली की तरह लगी होगी। Okay, here is a very valid point raised by Nilda Singh. ये सारे बीजेपी वाले से ऐसे शर्माते हुए सवाल पूछते हैं और दूसरे पार्टी को बदतमीज बदतमीजी से पेश आती है। इसको इतना हक किसने दिया? गुड पॉइंट। दलाल पत्रक। Here's a funny one. इतना घटिया चैनल मैंने आज तक नहीं देखा। Okay, here's a nice funny one by Sumit Kumar Kalota. तुझे मिर्ची लगी तो हम क्या करें, ईमानदार पत्रकार। Nice one by Manoj Bajaj. अगली बार बेईमान बोल, अगली बार बेईमान बोल दीजिए, साफ साफ। I don't know whether I read this one, but Anjana, blind and deaf anchor, you are totally unfit to do anchoring. You are a black mark on journalism. Please go and join the shameless party that is Balatkari Jumla Party, BJP. Here's a nice one. ईमानदारी शब्द इल्जाम लगी इस दलाल चाटुकर को। इससे पता चलता है भीतर से ये खुद जानती है और मानती है कि बिकाऊ है। Here's a nice one. ये दलाल है। यादव ने इनको ईमानदार गलत कहा, इनको दलाल के नाम से संबोधित करें तो ज़्यादा बेहतर होता। Shame on you Anjana Om Kashyap, Anjana Om Modi, GodiMedia. Here's a funny one. ऐसे इंट्रोड्यूस करवा रही है जैसे इंडिया को योगी ही आज़ाद करवाए थे। जख्म पर नमक, आओ हाँ ईमानदार पत्रकार। हाय रे दलाली, ईमानदारी गाली हो गई अब। Here's a funny one. Interview किसका है? Anjana Om Kashhyap का है या Akhilesh Yadav की? Okay, you can read this one on your own. Some tricky words are there, so तब आप समझ गए आपके। Go on, read it. चोर की दाढ़ी में तिनका, कहावत सही <clears throat> है। यही बात उन सबसे सबसे भी पूछो मैडम जी, 80 और 20 का मतलब क्या है? Okay, here's a nice one. Anjana दलाली करना छोड़ दो और आरएसएस का असली इतिहास बताओ, कैसे आरएसएस के अंग्रेजों के तलवे चाटते थे, जैसे मोदी, योगी, अंबानी और अडानी के तलवे अब तुम मीडिया हो जर्नलिस्ट चाट रहे हैं।
बौखला गई है। Good comment by Sanjay Singh. हद हो गई, इसको शर्म क्यों नहीं आती है? Oh, I don't know if I read this one, but असल में उन्हें दलाल शब्द सुनने की ऐसी आदत पड़ गई होगी कि ईमानदार शब्द गाली की तरह लगी होगी। बेईमान को अगर ईमानदार बोल दो तो वह गर्म हो जाता है, गुस्सा होता है आजकल। बड़ी समझदार हो गई है ये, कितना चाटुकारिता में मीडिया गिरेगी। Okay, here's a nice comment by somebody. So सारी दुनिया जानती है कि तू कितनी नीमच पत्रिका है। I don't know the meaning of that, but still. तू एक दलाल पत्रकार है, तेरी रोजी रोटी दलाली से चलती है। तुम जैसे दलालों ने ही तो देश का सत्यानाश कर दिया। काश कोई अच्छे लोग आए इस देश को समझने के लिए, जैसे कि आम आदमी पार्टी, जो इस देश की तरक्की की बात करे, जो रोजगार की बात करे, बात ही नहीं करे बल्कि बल्कि काम करके बताए, जैसे कि आम आदमी party. Okay, here is a very hard hitting comment by Chandrashekhar. एक समय था देश की आज़ादी में पत्रकारों का बहुत बड़ा योग-, योगदान था और आज वर्तमान में देश की बर्बादी में पत्रकारों का बहुत बड़ा योगदान है। ये सब चल रहा है आजकल, क्योंकि जो सत्ता में बैठे हैं सवाल उनसे ना पूछकर जो सत्ता में नहीं बैठे हैं सवाल उनसे पूछे जा रहा है। Okay, Nitin Desai has, uh, made some very valid points here. Point number 1, सवाल विपक्ष से और सरकार दोनों से पूछे जाते हैं मैडम, वो भी ज़्यादातर जनता की बुनियादी ज़रूरतों से जुड़े पॉइंट्स पर। Point number 3 is a big point. Constitution of India के अनुसार स्टेट का मैटर होता है तो सीएम और opposition party leader of state दोनों से पूछते हैं, और देश का मैटर है तो पीएम और opposition party leader of country इन दोनों से। सीएम और पीएम दोनों का ही उत्तरदायित्व, उत्तरदायित्व मतलब जिम्मेदारी ज़्यादा होती है।
क्योंकि वो स्टेट और सेंट्रल लेवल पर गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट और लीड करते हैं। वो सवाल भी क्रिकेट मैच की तरह लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछे जाते हैं, वो भी सिर्फ इलेक्शन से पहले नहीं बल्कि हर बड़ा स्पेशली इकोनॉमिक टैक्स या कोई भी डिसीजन लेने के बाद तुरंत जवाबदेही के लिए। इतनी हिम्मत है आप में उनसे सवाल पूछने की? Okay, point number four is very tricky, let's see if I can get through it. अगर नहीं तो ऐसी lady report, it's continuing from point number three. इतनी हिम्मत है आप में उनसे सवाल पूछने की? अगर नहीं तो ऐसी लेडी रिपोर्टर को मेंटल ट्रीटमेंट की सख्त ज़रूरत है। अपने रिपोर्टिंग प्रोफेशन के एथिक्स और वैल्यू से चीटिंग मतलब गद्दारी करते हुए आम जनता या लोगों के इश्यूज़ जैसे बढ़ती हुई बेरोज़गारी, पेट्रोल, डीजल और एलपीजी गैस की तेज़ी से बढ़ते हुए रेट, हर साल भारत देश में पहले से कई गुना ज़्यादा बढ़ रही गरीबी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पुराने बढ़ाए हुए टैक्सेस और नए लगाए हुए टैक्सेस के इसके साथ ही पिछले आठ सालों में सेंट्रल गवर्नमेंट के इकोनॉमिक और दूसरे गलत डिसीजंस पर लोगों से सवाल पूछने पर जिम्मेदारी झटकने झटकने के और कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स का ज़्यादातर गैर जिम्मेदार और गलत यूज़ करने की प्रेजेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की आदतों पर और सेंट्रल गवर्नमेंट से उस में भी स्पेशली हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर से <clears throat> जनता से जुड़े हुए सवाल पूछने की जगह फालतू चीज़ों की गलत मार्केटिंग करती रहती है। Okay, I got through that. And point number five, which is a valid point, एक लेडी होने के का हमेशा गलत एडवांटेज लेती रहती है ये people like this Anjana Om Modi. Finally, Har Har Mahadev, जय हिंद, जय महाराष्ट्र और भारत माता की जय।